आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस प्रॉब्लम में हमें दिया गया है कि हमारे पास एक व्हील ए है, ठीक है, जो कि एक रफ इंक्लाइंड प्लेन पर ऊपर की तरफ रोल करना शुरू करता है, ठीक है। और हमें ये भी दिया गया है कि हमारे पास एक आइडेंटिकल व्हील बी है जो कि एक smooth horizontal smooth inclined plane पे जो है रोल करना शुरू करता है ऊपर की तरफ, ठीक है। और दिया गया है कि दोनों ही इंक्लाइंड प्लेन का जो इंक्लिनेशन है हॉरिजॉन्टल से वो सेम है। अब हमसे कहा जा रहा है कि if initial velocity of both the wheels is same then, ठीक है, अगर दोनों ही व्हील्स के इनिशियल वेलोसिटी सेम है तो क्या होगा, ठीक है। तो देखिए कि अगर हम रफ की बात करें, रफ वाले की बात करें तो कुछ ऐसा सिचुएशन है कि आप अगर यहाँ पे देखें तो नीचे की तरफ क्या लग रहा है, नीचे की तरफ एम जी साइन थीटा लग रहा है, इधर की तरफ एम जी कॉस थीटा लगेगा, ठीक है, ऊपर की तरफ नॉर्मल लगेगा और इधर की तरफ फ्रिक्शन लगेगा, ठीक है। फ्रिक्शन जो है अपवर्ड लगता है, क्यों? क्योंकि हम देख रहे हैं कि एम जी साइन थीटा जो है वो पॉइंट ऑफ परक्यूशन से नीचे है। पॉइंट ऑफ परक्यूशन क्या होता है? पॉइंट ऑफ परक्यूशन एक ऐसा पॉइंट होता है जिस पे अगर कोई फोर्स लगा दिया जाए तो हमारा जो, जो बॉडी है वो बिना फ्रिक्शन के रोल कर सकता है, ठीक है। लेकिन उसके अगर पॉइंट ऑफ परक्यूशन के नीचे अगर फोर्स लगा दिया जाए तो फ्रिक्शन कंपलसरी हो जाता है लगना और वो अपोजिट टू द फोर्स लगता है जो हमने अप्लाई किया है। तो देखिए कि यहाँ पे एक फोर्स अप्लाइड है एम जी साइन थीटा, भले ही किसी ने भी किया, ग्रेविटी ने किया, तो एम जी साइन थीटा इधर लग रहा है और पॉइंट ऑफ परक्यूशन इधर कहीं होगा, ठीक है, सेंटर से आई बाई एम आर डिस्टेंस पे होता है, ठीक है। तो पॉइंट ऑफ परक्यूशन से जब नीचे की तरफ फोर्स लगता है, ठीक है, तो फ्रिक्शन जो है ये फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में लगता है, और पॉइंट ऑफ परक्यूशन से ऊपर अगर फोर्स लगता है तो friction in the direction of force लगने लगता है, ठीक है, ताकि प्योर रोलिंग हो सके। तो ये सिचुएशन है रफ के लिए। अगर स्मूथ को देखें, स्मूथ इंक्लाइन प्लेन के लिए क्या होगा कि ऐसा कुछ सिचुएशन होगा, ये हमारा बॉडी है, ठीक है, इस पे नीचे की तरफ एम जी साइन थीटा लग रहा है, इधर की तरफ एम जी कॉस थीटा, ठीक है, और इधर की तरफ लग रहा है नॉर्मल, ठीक है, इस पे इतना ही फोर्सेस है। अब देखिए कि perpendicular to the inclined plane तो मोशन न स्मूथ इंक्लाइंड प्लेन पे होगा ना रफ इंक्लाइंड प्लेन पे, तो केवल और केवल जो, जो यहाँ पे मोशन होगा अलोंग द इंक्लाइंड प्लेन होगा। तो अलोंग द इंक्लाइंड प्लेन अगर इसके लिए इक्वेशन लिखे तो क्या हो जाएगा, M G sine theta minus of friction equals to क्या हो जाएगा, एम, इसको ए आर बोल देते हैं रफ के लिए, ठीक है। और इसके लिए क्या हो जाएगा, M G Sine theta equal to M A S, ठीक है। तो आप देखिए कि ये जो है, क्योंकि हमारा जो जो भी ऑब्जेक्ट है वो ऊपर की तरफ जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो एक्सेलरेशन अगर नीचे है तो वो रिटार्डिंग है। अच्छा, हम ये देख रहे हैं कि ये रिटार्डिंग एक्सेलरेशन कुछ कम होगा, ठीक है, ये रिटार्डिंग एक्सेलरेशन कुछ ज़्यादा होगा, क्योंकि इसमें कम क्यों हो जाएगा, क्योंकि कुछ घट रहा है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से क्या कह सकते हैं, ए आर जो है, ए आर लेस देन कितने, ए आर लेस देन है ए एस के, ठीक है। तो अब यहाँ से अगर हम देखें तो v square equals to U square plus two A S अगर लगाएँ तो फाइनल वेलोसिटी जब टॉप मोस्ट पॉइंट पे होंगे तो जीरो होना है, ठीक है। और एक्सेलरेशन यहाँ रिटार्डेशन हो रहा है तो ये ए की जगह माइनस ए रख सकते हैं, तो यहाँ पे अगर एस देखिएगा तो v sorry U square by two A हो जाएगा, ठीक है। तो जिसका जिसका भी जो है हमारा एक्सेलरेशन कम होगा उसका जो है वो inclined plane पे ज़्यादा चढ़ेगा, ठीक है। तो देखिए कि यहाँ से हम कह सकते हैं कि यहाँ से हमारा एस रफ ग्रेटर देन होगा एस स्मूथ के, ठीक है। यानी कि डिस्प्लेसमेंट जो है रफ पे जो हमारा ऑब्जेक्ट जितना ऊपर चढ़ेगा वो ज़्यादा होगा स्मूथ वाले के रिस्पेक्ट में, ठीक है। अच्छा, और अगर देखें हमारे पास स्टेटमेंट्स क्या क्या हैं, A stops ascending earlier than B, ठीक है। अगर आप देखिए तो यहाँ से हम एक और फॉर्मूला जानते हैं, v equals to U plus A T. Final velocity जो है वो जीरो होना है जब टॉप मोस्ट पॉइंट पे होंगे। एक्सेलरेशन रिटार्डिंग है तो यहाँ से टाइम कितना हो जाएगा, you by ए हो जाएगा। You by ए जिसका एक्सेलरेशन जो है ज़्यादा होगा उसका टाइम जो है कम लगेगा, ठीक है। एक्सेलरेशन जिसका ज़्यादा उसका टाइम कम लगेगा। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि T of R greater than T of S, यानी कि रफ पे जो है वो ज़्यादा देर लगेगा उसको लौटने के लिए, ठीक है। यानी कि हमारा जो कह रहा है कि A stops ascending earlier than B, ये गलत है, ठीक है। यानी कि मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप देखें तो रफ वाले पे जो है हमारा बॉडी जो है ज़्यादा टाइम तक चढ़ता रहेगा, इससे हम लोग देख सकते हैं क्योंकि एक्सेलरेशन जो है रफ वाले का वो कम है तो टाइम जो है ज़्यादा हो जाएगा, डिनोमिनेटर छोटा है तो ये जो क्वांटिटी है वो ज़्यादा हो जाएगा, तो रफ वाले ज़्यादा टाइम तक अपवर्ड मोशन करता रहेगा, ठीक है। तो बी पहले रुकेगा, ए बाद में रुकेगा। Kinetic energy of B never come becomes zero, ठीक है। देखिए ये क्या हो रहा होगा कि हमने कहा कि इसको हमने रोल कराया था, यानी कि कुछ वेलोसिटी दी होगी और कुछ जो है एंगुलर वेलोसिटी भी दी होगी, कुछ लीनियर और कुछ एंगुलर वेलोसिटी दी होगी। तो देखिए कि इस पे कोई भी रिटार्डिंग टॉर्क नहीं है जो कि हमारे हमारा जो है ऑब्जेक्ट को रेस्ट पे ला सके। मैं ये अगर ड्रॉ करूं तो क्या होगा कि ये ऊपर की तरफ जा रहा होगा और ऐसे ओमेगा भी होगा, इधर कुछ वी होगा, इधर कुछ ओमेगा होगा, इसके लिए इधर कुछ वी होगा, इधर कुछ ओमेगा होगा। आप देखिए कि इस इस दोनों में जो है वेलोसिटी को कम करने के लिए तो रिटार्डेशन है, नीचे की तरफ़ नेट एक्सेलरेशन है, इसमें भी नीचे की तरफ़ नेट एक्सेलरेशन है, लेकिन ओमेगा को कम करने के लिए केवल और केवल इसमें जो है फ्रिक्शन है, इसमें कुछ है ही नहीं जो कि ओमेगा को कम कर सके, यानी एंगुलर वेलोसिटी को घटा सके। तो हम ये देख रहे हैं कि ओमेगा कभी भी ज़ीरो नहीं होगा। ये जो है टॉप मोस्ट पॉइंट पे जहाँ वेलोसिटी ज़ीरो हो जाएगी उसके बाद फिर नीचे आने लगेगा, लेकिन ओमेगा कभी ज़ीरो नहीं होगा। जबकि इस केस में ऐसा होगा कि जब वेलोसिटी ज़ीरो होगी उसी वक्त ओमेगा भी ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि इसमें प्योर रोलिंग होगा। प्योर रोलिंग यहाँ फ्रिक्शन प्रेजेंट है तो inclined plane पे बिना फ्रिक्शन के प्योर रोलिंग नहीं हो सकता। तो यहाँ प्योर रोलिंग नहीं हो रहा है, यहाँ प्योर रोलिंग हो रहा है, तो जब वेलोसिटी ज़ीरो होगा तो ओमेगा भी ज़ीरो हो जाएगा, लेकिन यहाँ ओमेगा कभी ज़ीरो नहीं हो सकता। तो हम ये कह सकते हैं कि काइनेटिक एनर्जी बी के लिए जो है, ये बी है हमारा, ये ए है, तो बी का काइनेटिक एनर्जी कभी ज़ीरो नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि इसमें हमेशा एक रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी रहेगा, क्योंकि हमेशा एक ओमेगा है। तो ये हमारा एक सही स्टेटमेंट है। Maximum height ascended by A is less than that by B. देखिए हमने क्या देखा था, मैक्सिमम हाइट एक्सेंडेड बाई, इसको एस ए भी लिख सकते हैं, ग्रेटर देन एस बी, ठीक है, तो ए का जो है ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, तो जबकि यहाँ पे कह रहा है कि कम है, तो ये गलत स्टेटमेंट है। Friction acting on A remains constant during the round during the round trip, ठीक है, तो देखिए कि इसमें बाकी कोई फोर्सेस चेंज नहीं हो रहे हैं, ठीक है, कोई भी फोर्स चेंज नहीं हो रहा, ना M G sine theta change हो रहा है, ना एम जी कॉस थीटा, ना नॉर्मल, ठीक है, तो तो इसलिए हम ये भी कह सकते हैं कि फ्रिक्शन भी चेंज नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि और कोई, देखिए फ्रिक्शन जो है एक्सेलरेशन तो इसका हमेशा सेम रहेगा, ठीक है, और हम जानते हैं कि यहाँ पे स्लाइडिंग नहीं हो रहा है, ठीक है, स्टैटिक फ्रिक्शन है, और M G cos theta same है, नॉर्मल सेम है, ठीक है, फ्रिक्शन जो है, और इधर M G sine theta same है, तो फ्रिक्शन को भी सेम रहना होगा। तो हमारा ये ऑप्शन जो है ये सही हो जाएगा। तो हमारे आंसर कौन कौन से हो जाएंगे, बी और डी। आंसर हो जाएंगे option B and D.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।